सिखे अर्बी बोलना भाग नमबर पांच मोया पानी अब्बी भरो अब्बी यानि भरो अब्बी भरो डीजल डीजल अब्बी भासा में और हिंदी में अंगरेजी में डीजल को डीजल ही बोलते हैं लेकिन ये डी की जगह दी यूज़ करते हैं डीजल डीजल यानि डीजल बन्जीम पेट्रोल सवी करो कोई काम करो या कुछ भी करो जहां यूज होता है वहाँ पे सवी लगाए जाता है सवी डीजल अब भी ऐसे बोल सकते हैं सवी डीजल अब भी यानि डीजल भरो मल्यान मल्यान फुल अब भी डीजल मल्यान यानि डीजल फुल भरो मल्यान फुल खजान टैंकी खजान टैंकी खजान टैंकी खजान का मतलब टैंकी चाहे वो पानी की हो या पेटरोली की हो किसकी भी हो उसको खजान ही बोलते हैं खजान सोया यानि थोड़ा उसको बोलने में थोड़ा जोड़ा लेगाना पड़ता है सोया यानि थोड़ा नागस यानि कम है नागस यानि थोड़ा है कोई भी समान कम हो कि भी ये समान कम है तो उसको क्या बोलेंगे अर्भी में नागस आदा नागस Cup अदा मानि ये है आदा नागस यानि बंजिम नागस यानि पेंटरॉल कम है रकब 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 का मतलब डालो या रखो लेकिन जहांपे हम जो जुबान बोलते हैं उसके हिसाब से इसको समझा जाता है रकब रकब यानि हमारे साथ में कोई सामान हो या हम किसकी को गयते हैं कि यह उठा गिए उदर रखना है तो रखने के बोलते हैं रकब, रकब यानि रखो या हम पेटरूल पमपर गए और हमने बोला रकब बंजीम, रकब बंजीम यानि बंजीम डालो, पेटरूल डालो, इसका दो मतलब बनता है, रकब यानि रखो और रकब बन्जीम यानि पेंट्रोल डालो रकब मोया यानि पानी डालो लेई लेई पाइप प्लास्टिक का पाइप लेई लेई यानि प्लास्टिक का पाइप कोई भी पाइप हो लेकिन लोहे का तांबे का इसका नहीं होना चाहिए रबड का प्लास्टिक का तो उसको बोलते हैं लेई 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 ऐसे थोड़ा गले से ताकत लगाना पड़ता है लेई, पाइप, प्लास्टिक का पाइप यानि कोई भी, रबढ़ का या प्लास्टिक का, मसूरा, मसूरा यानि पाइप लोहे का, लोहे का पाइप, मसूरा, लोहे का पाइप, मसूरा, लोहे का पाइप, मसूरा, मसूरा, ऐसे बोला जाता है, शियारा यानि गाड़ी शियारा गाड़ी शियारा गाड़ी शियारा का मतलब यह होता है कि जो के चार टाइर हो तो उसको शियारा ही बोलते है दो टाइर को भी बोलते हैं शियारा जिसके टाइर हो उसको शियारा बोलते है यानि गाड़ी जिए चोटी और बड़ी हम बोलेंगे तो सगीर सगीर शियारा यानि छोटी गाड़ी कबीर शियारा बड़ी गाड़ी कबीर यानि बड़ी सियारा गाड़ी mc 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 यानि चलो चलो mc चलो अगर हम किसी की बाइक पर बैठे हैं तो उसको कहेंगे चलो या गाड़ी में बैठे हैं किसी के तो हम उसको कहेंगे ड्राइवर को कि चलो तो क्या कहेंगे mc mc यानि चलो या फिर हम साथ में कहीं बैठे हैं और हम किसी को कह रहे हैं कि चलो तो क्या कहेंगे या ला एमसी या ला एमसी या ला का लब्ज हर लब्ज में यूज़ कर ओता है अक्सर करके रो या ला रो या ला मा फिरो यह अल्ला का यूज़ थोड़ा ज्यादा होता इसके अंदर लेकिन कोई मुश्किल नहीं है अगर आपको आप ऐसे ही बोल सकते हैं MC यानि चलो रो रो यानि जाओ रो यानि जाओ रो यानि जा सकते हो इसके लब्ज बनते हैं जाने के जाने के लब्ज बनते हैं इसके रो यानि जाओ जा सकते हो तो ये एक आदमी हो या एक से ज्यादा हो तो भी सिरफ रो रो बोला जाता है रो तो कुल्लू रो यानि अगले मैंने पार्ट में आपको बताया था भाग के अंदर कुल्लू का मतलब सब कुल्ल यानि सब रो मानि जाओ सब जाओ कुल्ल रो रो इसको ऐसे ताक्षत लगा कि बोला जाता है रो गले से निकलती है अर्भी बहासा गले से निकलती है रो यानि जाओ जा सकते हो तरीक तरीक यानि रोड या रास्ता इसके दोनों लबज बनते हैं तरीक तरीक रोड तरीक रास्ता तरीक रोड रास्ता दोनों बनते हैं कुबरी कुबरी यानि पुल और इंगलिस में हम कहते हैं बरीज तो यह दोनों लबज इसके बनते हैं कुबरी यानि पुल पुल, कुबरी, पुल, कुबरी, रो ताहत, रो का मतलब जाओ, और ताहत मानी नीचे, यानि कुबरी के नीचे से जाओ, पुल के नीचे से जाओ, मतलब हो गया, कुबरी, रो ताहत, यानि पुल के नीचे से जाओ, तो कुबरी यानि पुल या ब्रीज नफक नफक होता है जो अंडर ग्राउंड रस्ता मनाया हुआ होता है तो उसको बोलते है नफक नफक यानि अंडर ग्राउंड रस्ता नीचे से जमीन से रस्ता बनाया हुआ रहता है तो उसको बोलते है नफक अंडर ग्राउंड रास्ता और गार गार यानि गुफा गार गार गुफा गार इसके बोलने में गैले से निकलती है ये बासा और भी बासा गार यानि गुफा जबल जबल यानि पहाड जबल पहाड जबल पहाड जबल पहाड जबल पहाड इसारा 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 का मतलब होता है इसारा जैसे बत्ती होती है लाल बत्ती है रोड के ओपर इसारा जब अपने बोलते हैं इसारा है तो इसारे को इसारा ही बोलते हैं अर्बी के अंदर भी इसारा ही बोलते है इसारा यानि इसारा दवार दवार यानि अपन जो राउंड बोर्ड होता है राउंड बोर्ड जिसको इंगलिस में राउंड बोर्ड कहते थे हैं और हम हिंदी में कहते हैं गोम चकर जहां से रस्त गोल आई है जासे रोड़े गाड़ी राउंड करके वापिस आती है गोल चकर है तो उसको बोलते है दवार अर्भी बासा में दवार बोलते है दवार दवार गोल चकर यमीन यानी राइट जो आपना सीधा हाथ है उस सीधे हाथ की तरफ राइट यमीन यानी राइट साइड इसार इसार, इसार का मतलब left side, अपना जो उल्टा हाथ है, इधर हो गया left side left side, इसार, इसको बोलने में गले से इसको निकालना पड़ता है इसार, इसार, रो, इसार, यानि रो मानी जाओ, इसार यानि left, लेफ्ट जाओ sida, sida का मतलब, यहाँ पर, अर्बी बासा में और अपनी हिंदी बासा में, उर्दो बासा में, sida को sida ही कहते है sida, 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 यह दोनों लबज एक जैसे हैं, समझ जाते हैं आपस में sida, यानि ro, ro का मतलब, जाओ, sida, sida, यानि sida जाओ, ठीक है तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया, तो आप हमारा वीडियो लाइक करें, और सेर करें और अगर आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाईएं, ताकि आने वाला वीडियो आप तक जरूर पहुंचे और यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत सुकरिया और यह यह रादी करें चैनल सब्सक्राइब कर दो के लिए, यहादाएं जर यह वेवाल यह झाल